Hello friends, welcome back. मैं हूं रुचि और आप सभी का मैं अपने YouTube channel Ruchi natural beauty में बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों, Hair Fall की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा लोगों को होने लगी है और आजकल तो ये आम प्रॉब्लम हो गई है। लेकिन दोस्तों, आपको पता है कि आप घर पर ही अपने बालों की केयर कर सकते हैं, उनको झड़ने से रोक सकते हैं, Hair Fall की प्रॉब्लम को रोक सकते हैं। आजकल का खान पान बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो गया है। हर कोई जो है बाहर का खाना पसंद करता है, इससे जो है हमारी बॉडी में जो न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, जो बॉडी में जो प्रोटीन, विटामिन और जिनकी हमें आवश्यकता होती है वो हमें नहीं मिल पाते हैं, जिनकी वजह से हमारे बाल झड़ने लगते हैं, हमारी स्किन जो है बिल्कुल रूखी हो जाती है और कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। दोस्तों, खासकर हमारे बाल जो हमारे फेस की, हमारी बॉडी की सुंदरता है, अगर आपके बाल नहीं रहेंगे तो समझ लीजिए आपकी बॉडी की सुंदरता ही चली गई, आपके फेस की रौनक ही चली गई दोस्तों। तो इसलिए जो है आज मैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त ऑयल लेके आ रही हूँ जो आपके बालों को लंबा तो करेगा, आपके बालों को घना करेगा, साथ ही साथ आपके बालों को झड़ने से भी रोकेगा, साथ ही साथ आपके जो बाल झड़ चुके हैं उनमें भी रीग्रोथ होगी। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, गर्ल्स और बॉयज के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप वीडियो को फुल वॉच करिएगा, पसंद आए तो LIKE SHARE सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और ये ऑयल आप अगर मार्केट में लेने जाएंगे तो आपको बहुत ही भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, तो इसलिए आज मैं आपको इसको घर में बनाना बताऊंगी। इसको कैसे बनाते हैं दोस्तों, आपको दो प्याज ले लेनी है, ठीक है। इसको आपको अच्छे से छील लेना है, प्याज को अच्छे से छील लेना है और आपको ध्यान रहे कि प्याज आपको जो डार्क पर्पल कलर की होती है उन्हें ही लेनी है, ठीक है। और, और ये चीज भी ध्यान में रखनी है कि आपको प्याज बिल्कुल फ्रेश लेनी है, ठीक है। तो अच्छे से आपको प्याज को छील लेना है, दोनों प्याज को आपको अच्छे से छील लेना है, ठीक है। इसका छिक्कल निकाल के आपको इसे छोटे छोटे स्लाइसेस में कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, ठीक है। इसके बाद मुझे जरूरत होगी लहसुन की, ठीक है। लहसुन की कलियों में दोस्तों बहुत ही ज्यादा एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और प्याज तो हमारे बालों के लिए वरदान है दोस्तों। इन दोनों का मिश्रण हमारे बालों को जो गजब का जो रिजल्ट देगा दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कोई सब्जी बनने जा रही है, नहीं दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ता। जी हाँ दोस्तों, मीठी नीम आप सभी लोग जानते होंगे मीठी नीम के बारे में। हाँ, यहाँ पे मैंने क्वांटिटी कम डाली है क्योंकि जो मेरा पौधा था वो बहुत छोटा है, इसलिए अगर आपके पास मीठी नीम की अच्छे से आपके पास है तो पत्तियां आप और ज्यादा ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने दो से तीन चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल के मिक्सी में ग्राइंड करने के लिए इसको रख दिया, लगा दिया, ठीक है। अच्छे से देखिए मेरा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है।
देखिए दोस्तों, बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। और अब मैं चलती हूँ गैस की तरफ, ठीक है। मैंने एक कढ़ाई ली है, लोहे की कढ़ाई लेनी है दोस्तों। ये सारा प्रोसेस आपको यानी लोहे की कढ़ाई में बनाना है। आपको जो ऑयल आप बनाएंगे वो लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि आयरन जो है हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप सभी लोग तो जानते ही होंगे। इसके बाद मैंने गैस को ऑन कर लिया है और एक कटोरी ऑयल, जो सरसों का तेल है दोस्तों, मैंने वो डाला है, ठीक है। आप नारियल ऑयल भी डाल सकते हैं, अगर आपको जैसे नारियल ऑयल सूट करता है तो आप नारियल ऑयल डाल सकते हैं, और अगर आपको सरसों का तेल ही सूट करता है तो आप सरसों का तेल डाल सकते हैं, या फिर आप दोनों मिक्स करके डाल सकते हैं, हाफ हाफ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर लिया है। गैस को आपको स्लो फ्लेम पे रखना है दोस्तों, बिल्कुल हाई फ्लेम नहीं रखनी है। आपको इसको धीमी आंच पे ही बनाना है दोस्तों। इसे बनाने में हमें 15 से 20 मिनट मुझे लग गए थे दोस्तों, ठीक है। अब आपको धीमी धीमी आंच पे ही इसे पकाना है। और ये देखिए अच्छे से मेरा पकने लगा है, जो ऑयल है वो धीरे धीरे मैं इसे पका रही हूँ और ये पकने भी लगा है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना जो है हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा पोषण देता है दोस्तों। जो बाल हमारे झड़ चुके हैं उनको रीग्रोथ करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है, बहुत ज़्यादा लाभकारी है हमारे बालों के लिए। देखिए दोस्तों, हमारा जो ये ऑयल है वो बनके रेडी हो गया है, हल्का हल्का ब्राउन हो गया है। अब मैं अपनी गैस को ऑफ कर दूंगी, ठीक है। फिर इसको किसी कपड़े की सहायता से मैं इसे छान लूंगी। दोस्तों आप छन्नी की सहायता से मत छानिएगा, क्योंकि इसमें जो छोटे छोटे कण हैं वो आपके बालों में आ सकते हैं और जिससे आपको बालों में ऑयल लगाने में दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ कपड़ों कपड़े की सहायता से मैं इसे छानूंगी, ठीक है, जिससे हमारा जो ऑयल है अच्छे से आ जाएगा। और इसमें हम ऐड करेंगे दो विटामिन ई के कैप्सूल मैंने ऐड किए हैं, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, अगर आपका ऑयल ठंडा हो गया है, अगर आपको लगाना है अपने बालों में, तो आप एक गुनगुने यानी पानी में आप अपनी जो कटोरी है उसको रख दीजिए और फिर आप अपने बालों पे अप्लाई करिए। आप अपने बालों में ऑयल को कॉटन की सहायता से लगा सकते हैं या फिर आप फिंगर टिप्स की सहायता से भी लगा सकते हैं दोस्तों। जैसे आपको इजी लगे वैसे आप अपने बालों की जड़ों में इसे अप्लाई करिए। और ये तेल आपको हफ्ते में तीन बार आपको लगाना है। आप हफ्ते में तीन बार अपने बालों पे लगाएंगे, रात में सो जाएंगे और मॉर्निंग में वॉश करेंगे। अगर आप रात में सोना नहीं चाहते हैं लगा के, तो आप दो घंटे तक अपने बालों में ऑयल को लगा रहने दें और इसके बाद वॉश कर लें, ठीक है दोस्तों। और इसमें मसाज देने का जो प्रोसेस है वो आपको हेड को डाउन करके मसाज देनी है, ठीक है। अच्छे से आप अपने बालों की जड़ों में लगाइए, लेंथ में लगाइए और हल्के हल्के हाथों से आप अपने बालों में मसाज दीजिए दोस्तों, ठीक है। फिंगर टिप्स की सहायता से आपको मसाज देनी है, हथेली की सहायता से मसाज नहीं देनी है। तो इस तरह से आप अपने बालों पे ऑयल लगाइए, दो घंटे तक आप अपने बालों को रखिए और कॉम्ब नहीं करनी है आपको अपने बालों में, ठीक है। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा।
और फिर आप अपने बालों को अपने मन चाहे शैम्पू से आप वॉश करिए और अपने बालों को अच्छे से सुखा लीजिए। दोस्तों बहुत ही अच्छा ऑयल है, आप घर में इतना अच्छा, इतना ज़बरदस्त ऑयल बना सकते हैं और अपने बालों को लहराते हुए बाल आप पा सकते हैं, मजबूत बाल आप पा सकते हैं। दोस्तों आपको बाहर की किसी भी ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ तक आपको कंडीशनर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना अच्छा रिजल्ट आपको ये देगा ऑयल। तो दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है आपको कितनी पसंद आई, आप अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो LIKE कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye, take care.